आज की वीडियो का जो हमारा टॉपिक रहेगा, हम उसमें सीखेंगे रिस्पॉन्सिव स्लाइड बार कैसे क्रिएट करते हैं। तो आप ये देख सकते हो, जब मैं इसे होवर करता हूँ देन इसकी विड्थ फुल्ली इंक्रीज हो जाती है। साथ के साथ जब मैं हैमबर्गर पे क्लिक करता हूँ तो ये सेम इफेक्ट वापस आ जाता है। ये तो ही हमारी डेस्कटॉप लेआउट की बात, अब हम इसे मोबाइल लेआउट के लिए क्रिएट करते हैं। तो आप ये देख सकते हो, अभी तो इनिशियली स्क्रीन पे कुछ नहीं है, सिर्फ हैमबर्गर के अलावा। जब हम इस पर क्लिक करेंगे तो हमारा मेन्यू अपीयर होता है। तो इसी चीज़ को आज हम इस वीडियो में कवर करेंगे। सेकंड थिंग जो बताना चाहता हूँ, मैंने इस चीज़ का source code डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप प्लीज़ वहाँ जाके विजिट कीजिए जो आपको इस चीज़ का source code चाहिए। देन इस चीज़ को कोड करने के लिए मैं अपने VS CODE में आ चुका हूँ। सबसे पहले हम मार्कअप की बात करते हैं, तो बॉयलर प्लेट क्रिएट कर लेते हैं। बॉयलर प्लेट के बाद यहाँ पर आपको टाइटल देना है। टाइटल के बाद लिंक करनी है अपनी CSS फाइल। आप कुछ और लिंक करना चाहते हो तो यहाँ पर लिंक कर सकते हो। देन बॉडी की बात करते हैं। सबसे पहले एक डिव क्रिएट करना है जिसमें होगी क्लास नेविगेशन बार, ठीक है। देन इसमें के अंदर यूएल और इसके अंदर list item having anchor tag, तो इससे एक शॉर्ट फॉर्म हो गया। देन इसमें आपको एक स्पैन क्रिएट करना है ऑफ आइकन, एंड आइकन के बाद एंटर करना है। एंटर करने के बाद यहाँ पर एक और स्पैन क्रिएट करना है जिसकी क्लास होगी टाइटल। टाइटल के बाद यहाँ पर आपको टाइटल देना है, जैसे कि मैंने पहले होम दिया है। देन ऐसे ही आपको सारे लिंक्स जनरेट करने हैं, जैसे कि होम, प्रोफाइल, प्रोफाइल के बाद message, message help, then setting, password and last sign out. अब इसे ओपन विद लाइव सर्वर कर लेते हैं, जिसमें थर्ड लास्ट ऑप्शन होता है। आप ये देख सकते हो कि जो कि अभी तक हमने बेसिक मार्कअप लिखी है। देन मैं चाहता हूँ कि जो हमारे आइकन है हम उसको साथ के साथ लिंक कर दें। तो इसके लिए सबसे पहले मैं आप यहाँ पर लिखूँगा कि आप फॉन्ट ऑसम पे आ जाइए। फॉन्ट ऑसम के साइन अप करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस होगा। थोड़ा जूम कर लेता हूँ, आप देख सकते हो। इसे कॉपी करना है आपको, अपने हेडर सेक्शन में इंक्लूड करना है। आप कहीं और से आइकन इंपोर्ट करते हो तो वहाँ कर सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है कि आपको फॉन्ट ऑसम से ही करने हैं। देन इसे क्रॉप कर, क्रॉस करने के बाद यहाँ पर आते हैं हम आइकन्स में। इस पर आइकन्स पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर सबसे पहले हम सर्च करेंगे होम के लिए। देन होम के लिए आ चुका है रिजल्ट। इस पर राइट क्लिक करके ओपन इन न्यू टैब। ऐसे ही आपको सारे आइकन के लिए क्रिएट करने हैं, जिसमें हम पहले करते हैं प्रोफाइल। अगली है हमारी प्रोफाइल। प्रोफाइल में आप ये देख सकते हो ये सर्कुलर रिंग, इस पर राइट क्लिक करो and then open in new tab. और यहाँ पर अगला होगा मैसेज। मैसेज आते ही आप यहाँ देख सकते हो एक मेल बॉक्स जैसा आ रहा होगा। आप इसको राइट क्लिक करना है and then open in new tab. Then अगला है हमारा हेल्प। हेल्प लिखेंगे तो यहाँ पर एक हेल्पिंग सेंटर जैसा आ रहा होगा, जैसे क्वेश्चन मार्क है, क्वेश्चन मार्क भी बहुत अच्छा इंडिकेशन होता है हेल्प का। देन अगली आती है हमारी सेटिंग। तो इसमें सेटिंग मतलब सेटिंग को कॉग भी कहते हैं, तो यहाँ पर ये हमारा जो कॉग है इसे open in new tab. Then अगला आता है हमारा पासवर्ड।
पासवर्ड में आप देख सकते हो एक ताला जैसा आएगा, ताले को, ये रहा मेरा ताला, इसको open in new tab and then last में साइन आउट, तो इसका भी साइन आउट का आ चुका है, इसे ओपन न्यू टैब। तो आपको क्या करना है कि जो कि इनकी एब्रीविएशन होगी, देखो आपका आई टैग है, इसे कॉपी करना है। कॉपी करने के बाद आपको यहाँ आइकन में पेस्ट कर देना है। जस्ट सिंपल ऐसे ही हर चीज़ के लिए करना है, यहाँ पर कॉपी करना है, देन आपको यहाँ पेस्ट कर देना है। देन आप ये देख सकते हो कि हमारे आइकन्स भी आ चुके हैं। अब इस चीज़ को हम स्टाइल करते हैं। स्टाइल में सबसे पहले मैंने इंपोर्ट किया है गूगल फॉन्ट एंड, uh, ये यूनिवर्सल इंडिकेटर में लिखा है margin padding zero and font family दी है जो मैंने गूगल फॉन्ट से इंपोर्ट कराई है। बॉक्स साइजिंग मीन्स इससे ज़्यादा ओवरफ्लो ना हो। देन बॉडी की बात करते हैं। सबसे पहला जो हमारा काम रहेगा इसे एक सिंपल सा बैकग्राउंड देना है जिसमें one five zero zero one nine and यहाँ पर मिनिमम हाइट जो हम देंगे इसे हंड्रेड बी एच, मतलब जितनी भी डिवाइस की हाइट है। देन अगली चीज़ जो आ जाती है डॉट करके जो हम क्लास को सिलेक्ट करेंगे हमारी, वो होती है नेविगेशन बार। इसे कॉपी करना है सिंपल, कॉपी करने के बाद पेस्ट। यहाँ पर जो हम, अ, पोजीशन फिक्स्ड करेंगे, top will be zero and left will be zero, width will be sixty pixel and height, आप हाइट दे सकते हो जैसे कि हाइट या मिनिमम हाइट करके दे सकते हो। मिनिमम हाइट आप दो तो अच्छा रहेगा हंड्रेड वी एच, और यहाँ पर भी मिनिमम विड्थ करके देंगे तो ये भी बढ़िया रहेगा। तो आप ये देख सकते हो कि अभी तो कोई इंटरचेंज नहीं है बिकॉज अभी तक हमने इसमें एक सिंपल बैकग्राउंड नहीं दिया है। बैकग्राउंड देने से होगा क्या कि हमें वो चीज़ विजिबल होगी, जैसे कि इसका एक है three E zero seven four eight, let's try कि ये थोड़ा सा लाइट कलर होना चाहिए। तो आप ये देख सकते हो कि सारे लिंक्स हमें वो उसमें ही दिखाई दे रहे हैं। देन अगली बात आती है, इसके बाद, अ, मैं इसमें एक ट्रांजिशन भी ऐड कर देता हूँ बिकॉज देन जब हम इस पर होवर करेंगे तो ट्रांजिशन इफेक्ट भी आना है, तो उसके लिए मैंने इस चीज़ को क्रिएट कर दिया है। देन इसमें आता है नेविगेशन बार के अंदर यू एल, इसके अंदर सबसे पहला जो हमारा काम रहेगा position will be absolute, top zero, left will be zero. और एक चीज़ क्या है कि जैसे कि मैं नेविगेशन बार को जब मैं होवर करूँ देन मैं चाहता हूँ इसकी विड्थ इंक्रीज़ हो जाए 300 पिक्सल। तो इसका मतलब क्या बैठता है कि जैसे कि मैं इसे होवर करूँगा तो आप देख सकते हो कि ये एक तरह से, अ, हमारा एकदम रफ हो रहा है। रफ क्यों हो रहा है तो अभी देखते हैं कि ये विड्थ पर देखो यार ट्रांजिशन दे रखा है। अरे अच्छा सॉरी, यहाँ पर मिनिमम विड्थ नहीं देनी, सिंपल विड्थ देनी है। विड्थ देने के बाद आप ये देख सकते हो इसकी विड्थ एक्सपेंड हो रही है। और हम एक और चीज़ जाते हैं, इसमें ओवरफ्लो हो हिडन, सॉरी हिडन। हिडन से क्या होगा कि जितने भी मैसेज के जो एक्स्ट्रा मैसेज आ रहे हैं वो सारे हिडन हो चुके हैं। देन इसमें हम जो अगली चीज़ चाहते हैं वो तो इस पे हिसाब से बदलती रहेगी, और बट अभी के लिए इसमें विड्थ कर देते हैं हम हंड्रेड परसेंट। हंड्रेड परसेंट के बाद इसी चीज़ को कॉपी करना है। कॉपी करने के बाद जस्ट यहाँ पेस्ट कर देना है। पेस्ट करने के बाद हमारा लिस्ट आइटम आता है, जिसमें हमारा सबसे पहले रहेगा list style will be none, width will be hundred percent. Hundred percent के बाद अब इसी चीज़ को कॉपी करना है, जैसे ये हमारी U L L I anchor tag, अब इसको पेस्ट करना है। पेस्ट करने के बाद एंकर टैग को करेंगे, जिसमें हमारा टेक्स्ट डेकोरेशन होगा नन, टेक्स्ट ट्रांसफॉर्म कर सकते हैं हम upper case, capitalise each word, मतलब पहला वर्ड कैपिटल होगा, एंड कलर देंगे हम इसे वाइट सो that ये विजिबल हो। सबसे पहले बात रहती है कि इस चीज़ को विजिबल करना। देन इसके बाद हम चाहते हैं इसमें डिस्प्ले हो ब्लॉक, एंड बिकॉज इसमें हम पैडिंग भी देंगे, मार्जिन भी देंगे, तो उस चीज़ के लिए यहाँ पर मैंने डिस्प्ले ब्लॉक दिया है। देन अगली बात जो आती है, इसमें डिस्प्ले ब्लॉक दे सकते हो या फिर फ्लैक्स देना सही रहेगा। तो जैसा आप फ्लैक्स दोगे तो ये एक दूसरे में मर्ज हो चुके हैं, और आप यहाँ पर डिस्प्ले ब्लॉक दोगे तो हम इसमें आराम से जो भी चीज़ चेंज आउट करना चाहते हैं वो कर सकते हैं। जैसे कि मैंने डिस्प्ले ब्लॉक किया तो आप अभी तो कोई अंतर नहीं दिख रहा, बट हम कोई चीज़ अभी इसमें ऐड करेंगे तो उसमें अच्छा खासा इफेक्ट दिखाई देगा। देन ट्रांजिशन भी इफेक्ट क्रिएट करेंगे 0.5 सेकंड का। इसके अलावा आप कोई और प्रॉपर्टी याद आएगी या फिर कोई और प्रॉपर्टी हम ऐड करना चाहते हैं तो वो ऐड कर सकते हैं। देन एक और होता है कि यूज़र सेलेक्ट भी आप इसे नन कर सकते हो कि यूज़र जैसे सेलेक्ट कर ले तो वहाँ पर इसका वो डंडा खड़े खींचा ना रहे, तो इसके लिए ये बढ़िया चीज़ है। अभी के लिए हम आइकन पे बात कर लेते हैं। जैसे कि अभी हमारा ये एंकर टैग है, इसको इसके अंदर सबसे पहला जो हमारा आएगा आइकन, जो आइकन की हमारी विड्थ है, विड्थ डॉट आइकन, इसमें सबसे पहले जो हमारी यू एल पोजीशन इसमें हो जाएगी रिलेटिव। रिलेटिव के बाद यहाँ पर भी हमारे रहेगी पोजीशन रिलेटिव, बिकॉज इसके हिसाब से ही हमारे आइकन्स और, अ, टाइटल डिफाइन होंगे। तो यहाँ पर विड्थ सिंपल दे देते हैं 60 पिक्सल एंड हाइट दे देते हैं 60 पिक्सल, लाइन हाइट दे दो आप 60 pixel, sorry line height will be 60 pixel. Then after saving आप ये देख सकते हो कि जो हमारे आइकन है वो शिफ्ट हो चुके हैं। देन यहाँ पर टेक्स्ट अलाइन आप दे सकते हो, लेट सपोज सेंटर। देन आप यहाँ देख सकते हो ये आइकन हमारा ठीक से काम नहीं कर रहा है, ये इसलिए है यहाँ पर हमने पोजीशन रिलेटिव नहीं दिया एंड यहाँ पर जो हमारी विड्थ है वो हाइट मिनिमम विड्थ के साथ आनी चाहिए। इससे होगा क्या है कि जितनी भी विड्थ है वो हमारे आइकन कवर कर लेंगे। देन मैं चाहता हूँ कि जो हमारे आइकन है, आइकन का साइज इंक्रीज हो, तो इस चीज़ को कॉपी करना है। कॉपी करने के बाद paste and dot F A S, F A S property क्यों यूज़ करी आप ये देख सकते हो, आइकन के अंदर ये चीज़ कॉमन होती है। देन अगली बात आती है, इसके अंदर सबसे पहला काम रहेगा फॉन्ट साइज कर देना है 24 पिक्सल। बाकी आपकी मर्जी है जो आप कोई और चीज़ इसमें ऐड करना चाहते हो। अब हम स्टाइल करते हैं इसके टेक्स्ट को, जस्ट इस चीज़ को डबल कर लेना है जो हमारा आइकन के लिए था, और इसमें बड़ा करने के बाद यहाँ पर लिखना है टाइटल, जो भी हमारा टाइटल था। टाइटल में अंदर आप यहाँ दे सकते हो लाइन हाइट एंड पैडिंग देना चाहो तो वो भी सही रहेगा, padding zero pixel and ten pixel, so that ये दोनों एक दूसरे से थोड़ा सा दूरी बना के चले। तो आप ये देख सकते हो इसका असर यहाँ पर आ रहा है। तो इसे आप यहाँ पर कुछ और करने के अलावा यहाँ पर बस ये इसी चीज़ को रहना, और यहाँ पर आप देख सकते हो एक प्रॉपर्टी होती है वाइट स्पेस करके, जिसमें आप दे दो नॉन रैप। इससे क्या होगा कि देखो अभी जो साइन आउट हमारा डिक्रीज़ हो रहा था वो नहीं हो रहा। तो आप नहीं जानते कि साइन आउट प्रॉपर्टी होती क्या है, तो बेसिकली मैं बता देता हूँ। आप यहाँ लिखोगे what is the property mean white space, और ये मतलब आज ही मुझे पता चली है कि ये एक्चुअली में काम कैसे करती है। तो इससे होता क्या है कि जैसे कि आप चाहते हो कि जो एलिमेंट है वो ओवरफ्लो करता रहे, मतलब ओवरफ्लो करता रहे चाहे उसकी विड्थ डिक्रीज हो। तो इसी चीज़ में देखो पहले ये साइन आउट नीचे आ रहा था, उसी चीज़ को बचाने के लिए यहाँ पर हमने यूज़ किया है वाइट स्पेस नॉन रैप। इससे हो क्या रहा है कि ये डिक्रीज हो रही है। देन यहाँ पर एक हम एक क्या कहते हैं, इसे इस चीज़ को कॉपी करना है। कॉपी करने के बाद आपको जस्ट यहाँ पर पेस्ट कर देना है। पेस्ट करने के बाद यहाँ पर एक होवर क्लास ऐड कर देनी है। होवर के अंदर आप सिंपल एक बैकग्राउंड दे दो आपने मन मर्जी का, जो होवर के लिए सबसे एक बेस्ट इसमें है E A one D six three, ये रेड और पिंक कलर के बीच का है। तो आप ये देख सकते हो कि एक बहुत स्मूथ ट्रांजिशन आ चुका है। देन अब हमें एक हैमबर्गर क्रिएट करना है, तो इसके लिए index dot H T M L सबसे लास्ट में आ जाइए। यहाँ पर आपको टूगल क्लास क्रिएट करनी है। टूगल क्लास एंटर करते ही आप ये देख सकते हो इस चीज़ को कॉपी करना है। कॉपी करने के बाद सबसे पहले यहाँ पर पेस्ट करना है। पेस्ट करने के बाद आपको यहाँ पर आप देना चाहो तो यहाँ पर पोजीशन होगा हमारा absolute, and then top will be zero, right will be zero, and width हम दे सकते हैं, विड्थ लेट सपोज 60 पिक्सल दे दी मैंने, एंड हाइट भी मैंने यही दे दी। हाइट मतलब height 60 pixel, and background, background हमारा रहेगा हैश करके, जो कि हमारा इस चीज़ का था। तो आप ये देख सकते हो यहाँ पर ये चीज़ क्रिएट हो चुकी है। देन इसमें बात कर लेते हैं, जस्ट आपको यहाँ पर लिखना है फॉन्ट ऑसम, देन इसमें आएगी हमारी किट्स। किट्स करने के बाद आप यहाँ देख सकते हो कि किट्स का इंटरफेस आएगा। जैसे कि आप फॉन्ट ऑसम में लॉगिन कर लोगे, देन थोड़ी टाइम ले रहा है ये। आप ये देख सकते हो कि ये इसका सिंपल किट है। देन यहाँ पर आइकन पर आना है, आइकन में यहाँ पर सर्च करना है बार्स, और बार्स के बाद यहाँ पर आप ये देख सकते हो इस चीज़ को ओपन इन न्यू टैब और यहाँ पर लिख दो क्लोज, जिससे हमें क्रॉस का भी सिंबल मिल जाए। तो क्रॉस का सिंबल ये वाला चाहिए, ओपन इन न्यू टैब। आप ये देख सकते हो जो कि हमारा बार्स है, सिंपल टाइम ले रहा है बिकॉज इंटरनेट थोड़ा लैग कर रहा है मेरा। इसमें वापस रिफ्रेश करेगा, रिफ्रेश किया तो आप ये देख सकते हो अभी आया था अभी चला गया, अभी लोड लेने में थोड़ा टाइम ले रहा है।
देन यहाँ पर आएगा डाउनलोड एस वी जी। जैसे कि आप डाउनलोड एस वी जी करोगे तो एग्री कर देना है। एग्री करने के बाद यहाँ पर भी आ रहा है डाउनलोड एस वी जी, यहाँ पर भी एग्री करना है। जो ये दो फाइल आपने डाउनलोड करी है, इस चीज़ को आपको अपने मेन फोल्डर में ले आना है। तो ये देखो, ये मेरा मेन फोल्डर है, इसमें मैंने बार्स लिया है। ऐसे ही हमारा जो टाइटल है उसको भी यहाँ पर ले आना है। इसमें एक दिक्कत बताऊँ क्या है, जैसे कि ये मेरा करंट कलर है, इसे आना चाहिए वाइट। ये याद रखना कि वाइट की स्पेलिंग सही लिखना, कभी वाइट की स्पेलिंग गलत लिख दो और तुम कहो कि यार कलर तो आ ही नहीं रहा, इसमें करके हैक करके दिखा दिया क्या, नहीं ऐसा कुछ नहीं है। आप यहाँ पर सिंपल वाइट लिखो जिससे दूर से कोई भी विजुअल हो। देखो वाइट, एंड अब इसे मैं क्रॉस कर देता हूँ। देन अब इसमें हम बैक बैकग्राउंड इमेज की मदद से हम अपनी सारी चीज़ें क्रिएट करेंगे। तो बैकग्राउंड इमेज बार्स है हमारे, बार्स के बाद बैकग्राउंड का जो पोजीशन होगा वो होगा सेंटर एंड सेंटर, मतलब टॉप एंड लेफ्ट से। देन पोजीशन ऑफ साइज आप दे सकते हो फिफ्टी परसेंट आए। फिफ्टी परसेंट आए के बाद अब हम देखते हैं कि इसका आउटपुट क्या है। तो रिफ्रेश करने के बाद आप ये देख सकते हो कि ये रिपीट हो रहा है। तो रिपीट ना होने के लिए बैकग्राउंड आता है रिपीट, इसमें नो रिपीट। तो आप देख सकते हो कि एक सिंगल हमारा नेविगेशन बार हो चुका है। देन इसमें आप यहाँ पर एक ट्रांजिशन भी दे सकते हो 0.5 सेकेंड का। देन जब हम टूगल को होवर करें, मीन्स जब हम अपने टूगल को होवर करें, देन इसमें होगा क्या कि जो हमारा ये है, ये वाली इमेज चेंज होनी चाहिए। तो इस चीज़ को आपको ये वाली तीन चार प्रॉपर्टी को कॉपी करना है। कॉपी डाउन करने के बाद आपको यहाँ जस्ट पेस्ट करना है। पेस्ट करने के बाद जस्ट आपको यूआरएल ही चेंज करना है और सारी चीज़ें आपका यह तुरंत क्रिएट हो जाएगा। ठीक है, आप ये देख सकते हो कि जैसे मैं होवर कर रहा हूँ देन ये चीज़ चेंज हो रही है। और मैं चाहता हूँ कि इसका, इसका कलर है, ये बैकग्राउंड कलर ये भी चेंज हो, तो ये मैं इसमें चाहता हूँ। तो आप ये देख सकते हो जब मैं इसे होवर कर रहा हूँ देन ये चीज़ क्रिएट हो रही है। देन इसके बाद index dot H T M L है सबसे पहले हम देन यहाँ पर आखिरी में आपको एक सिंपल स्क्रिप्ट क्रिएट करनी है। स्क्रिप्ट में काम क्या रहेगा कि हम एक फंक्शन क्रिएट करेंगे। फंक्शन का नाम रख लेते हैं टूगल मेन्यू। इसके अंदर सबसे पहले लेट करना है आपको एक वेरिएबल, जैसे कि मैं यहाँ पर लिख देता हूँ नेविगेशन बार, यहाँ पर आ रहा है। सबसे पहले अब इस चीज़ को सेलेक्ट करना है अपने HTML से, तो क्वेरी सेलेक्टर यूज़ करके अब हम इसे सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर देखो, जैसे कि मैं सबसे ऊपर आ जाता हूँ, यहाँ पर नेविगेशन बार कॉपी करना है, देन लास्ट में आके यहाँ पर जस्ट पेस्ट कर देना है। पेस्ट करने के बाद आखिरी में इसे छोटा करना है, थोड़ा सा डबल करके, ऐसे ही हमें टूगल के लिए क्रिएट करना है। यहाँ पर जस्ट पेस्ट करते रहना है। देन आखिरी में जो हमारा कोड रहेगा, हम चाहते हैं कि जब हम नेविगेशन जो बार है हम इसमें क्लास लिस्ट ऐड करें, जैसे कि टूगल। टूगल कब, टूगल डॉट, आप चाहो तो इसका नाम दे सकते हो, डॉट नहीं आता सॉरी, यहाँ पर कर्ली पैरेंथेसिस एंड एक्टिव लिखना है। एक्टिव लिखने के बाद सेमी कॉलम। तो जो ये हमने फंक्शन क्रिएट किया है इसे हम कब चलाना चाहते हैं, तो वो होगा on click. On click function create करना चाहते हैं। आप जी क्वेरी भी यूज़ कर सकते थे। और अब इसे करने के बाद आप ये देखो, जब मैं इसे F12 करूँ एफ ट्वेल्व करने के बाद आप इसके नीचे इंस्पेक्ट किया है मैंने वैसे बेसिकली, तो जब मैं इसे इंस्पेक्ट टूगल कर रहा हूँ तो यहाँ पर देख सकते हो डॉट एक्टिव क्लास ऐड हो रही है। अब इसी चीज़ का फ़ायदा उठाना है। अब फ़ायदा उठाने के लिए क्या करना है आपको, सबसे पहले यहाँ पर जो हमारा होवर क्लास थी उसके जगह आपको डॉट एक्टिव करना है। एक्टिव से क्या होगा कि जैसे कि डॉट क्लिक करते हैं तो वैसे ही हमारा एक्टिव क्लास यहाँ पर भी ऐड होना चाहिए। तो ये होवर था, इसे सेमी कॉलम लगाना है एंड डॉट नेविगेशन, इसमें हमारी जो सबसे पहले एक्टिव क्लास ऐड हो रही है ये हो चुकी है। तो आप ये देख सकते हो जैसे कि मैं इसे क्लिक करूँगा तो ये चीज़ इस पर रेंडर हो रही है, विड्थ इसकी इंक्रीज़ हो रही है और डिक्रीज़ भी हो रही है। साथ के साथ हम इस चीज़ को इसमें भी क्रिएट करना चाहते हैं, देन आपको इस चीज़ को छोटा करना है एंड यहाँ पर डबल डबल करने के बाद ये जो टीगल है इस चीज़ को यहाँ पेस्ट करना है। अब इससे होगा क्या कि देखो जैसे कि मैं इस पर क्लिक कर रहा हूँ देन ये सारी चीज़ें हो रही हैं। बट ये जो हमारा आ, हमारा जो आखिरी में जो हमारा ये टूगल क्लास था इसमें यूज़र सेलेक्ट कर पा रहा है, तो यहाँ पर मैं कर देता हूँ user select will be none, जिससे क्या होगा कि कोई पॉइंटर इंडिकेट नहीं कर रहा है। देन अब इस चीज़ को रिस्पॉन्सिव करने के लिए सबसे पहला जो मैं काम करूँगा मीडिया क्वेरी लिखूँगा। तो मीडिया क्वेरी में बात कर लेते हैं। यहाँ पर यहाँ देख सकते हो लास्ट में मीडिया क्वेरी लिखते हैं हम ज़्यादातर। मीडिया क्वेरी स्क्रीन पहले मैक्सिमम विड्थ डिफाइन कर देता हूँ, जैसे कि मैक्सिमम विड्थ जो होगी वो होगी seven fifty pixel let suppose. And then यहाँ पर सर सबसे पहला काम रहेगा जो हमारी नेविगेशन बार है इसमें मैं लेफ्ट कर दूंगा let suppose minus sixty pixel, because हमारे आइकन की विड्थ माइनस सिक्सटी पिक्सल थी। तो आप इनिशियली देखो जैसे कि मैं इनिशियली आइकन दिख रहे हैं, देन विड्थ मतलब एकदम जैसे कि वो रिस्पॉन्सिव के वजह से वो आइकन हाइड हो चुके हैं। देन इस चीज़ को डबल करना है, डबल करने के बाद यहाँ पर आएगा डॉट एक्टिव, जब हमारी ये चीज़ एक्टिव हो देन इस चीज़ के लिए सबसे पहला जो हमारा काम रहेगा लेफ्ट ज़ीरो हो जाएगा, means zero, and then width रह जाएगी हमारी हंड्रेड परसेंट। अब इसका क्या मतलब बैठता है कि जैसे कि मैं इसे टूगल करूँगा तो आप ये देख सकते हो कि आइकन हमारे ऐसे आ रहे हैं। अब देखो इस चीज़ को ये इक्वली रिस्पॉन्सिव है, वैसे तो ये ऐसे दिखाई देगा इनिशियली, एंड देन जब हम इसे डिक्रीज़ कर रहे हैं देन इसकी विड्थ हंड्रेड परसेंट हो रहा है। जो आपको इस वीडियो से कुछ भी सीखने को मिलता है या फिर वेब डेवलपमेंट रिलेटेड आपको कुछ भी नई जानकारी मिलती हो या फिर कुछ भी प्रॉपर्टीज़ जानने को मिली हो, then please like and share this video as much as possible. Thank you.